Hello students, welcome to MCPS online classes. अपन बेटा चैप्टर नंबर सिक्सटीन पढ़ रहे थे, पानी की कहानी, उसका पांचवा भाग। विचित्र है। जब मैं और नीचे समुद्र की ओर, समुद्र की गहराई तय में पहुँची तो देखा कि वहाँ भी जंगल है। अभी कह रही कि मैं और नीचे अंदर की तरफ़ गई समुद्र में तो मैंने देखा कि नीचे जंगल है। छोटे ठिंगने मोटे पत्ते और पेड़ बहुतायत में से लगे हुए हैं। वहाँ पर पहाड़ियाँ हैं, घाटियाँ हैं। इन पहाड़ियों की गुफाओं में नाना प्रकार के जीव रहते हैं जो निम, निमट अंधे त, अंधे तथा महा आलसी हैं। अभी कह रही नीचे नीचे इतने इतनी नीचे गई मैं कि वहाँ पे अलग अलग तरह के जीव जंतु थे जो अंधे भी थे और कई मतलब अजीब ही तरह के थे और पहाड़ों के अंदर रह रहे थे वो। नीचे भी पहाड़ थे, गुफाएँ थी, नाना प्रकार के यानी बहुत सारे जीव थे। यहाँ सब देखने में मुझे कई वर्ष लगे। जी मैं हाँ मैं आया कि ऊपर लौट चले। अभी कह रही कई वर्षों तक मैंने देखा, फिर मैंने सोचा कि ऊपर लौट चले, परंतु प्रयत्न करने पर जान पड़ा कि यह असंभव है। मेरे ऊपर पानी की कोई तीन मील मोटी तह थी। अभी कह रही पानी की मेरे ऊपर तीन मील मोटी तह थी। मैं भूमि में घुसकर जान बचाने की चेष्टा करने लगी। अब उसने सोचा कि मैं ज़मीन में घुस के अपनी जान बचा लूँ। यह मेरे लिए कोई नई बात न थी। करोड़ों जल जल कण इसी भांति अपनी जान बचाते हैं और समुद्र का जल नीचे धंसता जाता है। अभी कह रही सालों से यही चला आ रहा है कि ज़मीन के नीचे धंसता चला आ रहा है पानी। मैं अपने दूसरे भाइयों के पीछे पीछे चट्टान में घुस गई। कई वर्षों में कई मील मोटी चट्टान में घुसकर हम पृथ्वी के भीतर एक खोखले स्थान में निकले और एक स्थान पर इकट्ठा होकर हम लोगों ने सोचा कि क्या करना चाहिए। ये कह रही है कि हम कई खोखले स्थानों से निकले और एक स्थान पे पहुँचे और हमने सोचा सबने मिलके कि हमें क्या करना चाहिए। कुछ ही सम, सम्मति में वहीं पड़ा रहना ठीक था, परंतु हम में कुछ उत्साही युवा भी थे। अभी कह रही हमने सोचा वहीं पड़े रहते हैं, मगर कुछ युवा भी थे उसमें जो उनको मतलब वो था कि हम बाहर जाएं और कुछ देखें। वे एक स्वर में बोले, हम खोज करेंगे, पृथ्वी के हृदय में घूम घूम कर देखेंगे कि भीतर क्या छुपा हुआ है। बेटा आप लोगों ने भी देखा होगा, आपको भी बहुत घूमने का शौक होगा बाहर। तो ऐसे ही वो भी युवा पीढ़ी ऐसी थी, कह रही थी कि नहीं हम तो बाहर जाएंगे और घूमेंगे।
अब हम शोर मचाते हुए आगे बढ़े तो एक ऐसे स्थान पर पहुँचे जहाँ ठोस वस्तु का नाम भी न था। अब ये कह रही ऐसी जगह गए जहाँ ठोस वस्तु का नाम ही नहीं था, सब तरल ही तरल था। बड़ी बड़ी चट्टानें लाल पीली पड़ी थी और नाना प्रकार के धातुएँ इधर उधर बहने बहने को उतावले हो रहे थे। अभी कह रही कई प्रकार के धातु इधर उधर बहने के लिए तैयार थे। इसी स्थान के आसपास एक दुर्घटना होते होते बची। हम लोग अपनी इस खोज में, खोज से इतने प्रसन्न थे कि अंधाधुंध बिना मार्ग देखे बड़े चले जा रहे थे। अभी कह बिना देखे हम आगे बढ़ते जा रहे थे और एक दुर्घटना हो गई। इससे अचानक एक ऐसी जगह जहाँ पहुँचे जहाँ तापक्रम बहुत ऊँचा था। वे कह रही ऐसी जगह चले गए जहाँ बहुत ऊँचा तापक्रम था। यह हमारे लिए असह्य था, ये उनके लिए सहनीय नहीं था। हमारे अगुआ कांपे और देखते देखते उनका जीवन ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में विभाजित हो गया। अभी कह रही इतने कांपे कि उनका जीवन ही खत्म हो गया और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बन गए। इस दुर्घटना में मेरे कान खड़े हो गए। मैं अपने और बुद्धिमान साथियों के साथ एक और निकल भागी। अब ये देखा इसने तो ये थोड़ी बुद्धिमान निकली, इसने क्या किया, एक और निकल भागी। ठीक है बेटा, इसका नेक्स्ट भाग अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.